जय हिंद दोस्तों, आज झारखंड के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर 2024 को देखेंगे और पूरा विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे। इसके साथ साथ एडिशनल फैक्ट को भी बताने का प्रयास किए हैं, तो अच्छे से देखिएगा, चीज़ों को अच्छे से समझिएगा और नोट डाउन भी करते चलिएगा। झारखंड में कोई भी एग्जाम देंगे तो यहाँ से पक्का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। कुछ यहाँ पे एजुकेशन का संस्थान रखे हैं जो स्टैटिक्स क्वेश्चन के साथ साथ करंट से भी रिलेट करके बताएंगे, जो बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। तो चीज़ों को अच्छे से समझिएगा, देखते चलिएगा और एकदम ये छपने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, पूरा तरीका से छपने वाला है, थोड़ा हालांकि बड़ा है लेकिन इसके साथ साथ एडिशनल फैक्ट भी बहुत सारा चीज़ बताएंगे, तो नोट डाउन जरूर करते चलिएगा, ठीक है। आप अगर चौकीदार का भी एग्जाम दे रहे होंगे सभी जिला में जो हो रहा है, तो वहाँ भी बिल्कुल ये काम करेगा, अच्छे से काम करेगा, ठीक है। Straight forward a one liner question सीधे पूछा जाता है, तो यहाँ वैसा भी बताएंगे, ठीक है। तो इसको देखिएगा और अच्छे से समझते हुए चलिएगा। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात आ जाता है कि नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क जो है एन आई आर एफ जो है वो जारी की है 2024 में एक रिपोर्ट। ये रिपोर्ट जारी की है और ये रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो याद रखेंगे शिक्षा मंत्रालय जो है वो जारी करता है। और देश के टॉप 100 जो उच्च शिक्षण संस्थान है उनका यहाँ पर रैंकिंग जारी किया जाता है एन आई आर एफ के द्वारा, ठीक है, कि कौन जो है देश में टॉप 100 शिक्षण संस्थानों में स्थान रखता है, चाहे मैनेजमेंट में हो, चाहे आपका इंजीनियरिंग में हो, चाहे यूनिवर्सिटी में हो, तो उसका जारी करता है ये रिपोर्ट। तो इसी रिपोर्ट में कुछ झारखंड के भी संस्थान हैं जिनका स्थान बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। आप कोई भी एग्जाम अगर झारखंड का देंगे तो पक्का यहाँ से पूछा जाएगा कि आपका जो है आई I am Ranchi का स्थान क्या है, आई एस एम धनबाद का स्थान पूरा देश में क्या है, फिर उसके बाद एक्स एल आर आई का स्थान क्या है, ठीक है। तो इस तरह का बी I T Mesra का स्थान क्या है, ये सीधे तौर पर पूछा जाता है। तो अच्छे से देख लीजिएगा, अपना स्थान कम से कम राज्य का जरूर याद रखिएगा कि आपके इंस्टीट्यूशन जो है, जो शिक्षण संस्थान है, उनका रैंक कहाँ पे है, ठीक है। तो देखिए, झारखंड का जो कुछ इंस्टीट्यूशन है, कुछ जो संस्थान है, उनका प्रमुख क्या स्थान है वो देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला नाम यहाँ पर आता है आई I T Dhanbad. एक ही इकलौता आई I T जो है वो धनबाद है, झारखंड में एकमात्र आई I T है जो 2016 ईस्वी में बना है। इसके पहले Indian school of mines Dhanbad था, ये 1926 में इसका स्थापना हुआ था। विस्तार से बताएंगे ये कब बना था और किसने बनाया था, इसके नीचे तुरंत है यहाँ जो विस्तार से बताएंगे। तो यहाँ पर जो है आई I T है ये, मतलब कुल मिलाकर यहाँ पर इंजीनियरिंग के क्षेत्र में इसको काउंट किया जाता है आई I T को, ठीक है। तो इसमें अगर देखा जाए तो आई I T Dhanbad जो है, इसका आई I T Dhanbad का 2024 में 15वां स्थान रहा है, पूरा ऑल ओवर इंडिया में 15वां स्थान रहा है, ये सोच सकते हैं। आई I T में इसका 15वां स्थान है। और अगर देखा जाए यहाँ पर तो पूरा देश में इसका स्थान कितना रहा है, 15वां रहा है। लेकिन 2023 में देखेंगे तो इसका सत्रहवां, जो सत्रहवां स्थान था, ठीक है, सत्रहवां।
ठीक है, सत्तरवां नहीं सत्रहवां, ठीक है, सत्रहवां स्थान था। तो 2017 में इसका सत्रहवां स्थान था। अभी वर्तमान में कितना स्थान है, तो पंद्रहवां स्थान है। याद रखेंगे दो स्थान सुधारा है ये, ठीक है। तो ये अच्छा खबर देखा जा सकता है। पूरा देश में पंद्रहवां स्थान रखना मतलब सोच सकते हैं। मेरा एक दोस्त है जो यहाँ पढ़ता है, यहाँ से पीएचडी वो कर रहा है, ठीक है, आईआईटी धनबाद से पीएचडी कर रहा है, हमेशा आते जाते रहता है, मतलब जब भी आता है तो फिर ज़रूर मिलता है, हो सकता है तो रुकता भी है साथ में, मतलब अच्छा है। इसके बाद अगर आईआईटी के बारे में, इसके बारे में अगर कुछ हम बात करें तो यहाँ पर आईआईटी धनबाद जो है इसका उद्घाटन हुआ था Indian school of mines Dhanbad के रूप में हुआ था। कब हुआ था, तो 9 दिसंबर, ये 9 दिसंबर 1926 ईस्वी को बना था। और तत्कालीन जो उस समय वायसराय थे लॉर्ड इरविन, ठीक है, लॉर्ड इरविन जो है इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। तो याद रखेंगे इसका पहले नाम क्या था, Indian school of mines Dhanbad. ये 9 दिसंबर 1926 ईस्वी को बना था, तत्कालीन वायसराय इरविन के द्वारा बनाया गया था, ये याद रखेंगे। और जो है इम्पॉर्टेंट क्या है कि इसको 2016 ईस्वी में आईआईटी का दर्जा प्राप्त हुआ है, ठीक है, भारतीय खनन संस्थान धनबाद को आईआईटी का दर्जा प्राप्त हुआ है। माइनिंग वाला में तो देखेंगे कि खनन वाला मामले में यहाँ जो है ये पूरा देश में प्रथम स्थान रखता है, पहले था, अभी इसका स्थान हम नहीं देखे हैं, एक बार देख लीजिएगा आप लोग, लेकिन इसके पहले ऐसे था, ठीक है। पूरा देश में अगर देखा जाए तो ये आईआईटी में सर्वश्रेष्ठ कौन है, तो ये हमेशा से ही रहा है आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास जो है लगातार छठी वर्ष जो है सर्वश्रेष्ठ संस्थान के रूप में रहा है। आईआईटी मद्रास नंबर वन, छः सालों से नंबर वन है ये, ठीक है, तो याद रखिएगा। अब हमारे यहाँ एक और संस्थान है बीआईटी, ठीक है, बिरसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है, Birsa institute of technology Dhanbad में है, Birla institute of technology Ranchi में है। देखिए बीआईटी उसका भी नाम है बीआईटी, तो बीआईटी जो सिंदरी है, ठीक है, ये याद रखेंगे सिंदरी, सिंदरी जो है इसका स्थापना हुआ था कब, तो उन्नीस सौ उनचास में बना था ये, ठीक है। और ये, ये बिरसा है, बिरसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, क्योंकि इसका पहले नाम था बिहार इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, लेकिन बाद में इसका बिरसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी कर दिया गया, ये धनबाद में है, ठीक है। ये वाला संस्थान का नहीं बोल रहे हैं। यहाँ पर एक और बीआईटी है मेसरा, ये रांची में है। कहाँ पर है, तो रांची में है। और रांची में है ये आप देखेंगे तो बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, बिरला समूह का ये निजी क्षेत्र का मतलब इंजीनियरिंग श्रेणी का ये इंजीनियरिंग कॉलेज है, याद रखेंगे यहाँ पर। तो ये जो है अगर देखा जाए तो पूरा देश में इसका स्थान अड़तालीसवां रहा है।
इसके पहले जो है 2023 ईस्वी में इसका तिरपनवां स्थान था, लेकिन ये पाँच अंक का सुधार करके अभी अड़तालीसवां स्थान पर पूरा देश में हो गया है। तो बीआईटी मेसरा का स्थान पूरा देश में कितना हुआ इंजीनियरिंग श्रेणी में? अड़तालीसवां, ठीक है, और पहले था कितना? तिरपनवां, ठीक है। तो ये सीधे तौर पर पूछा जाता है, याद रखना है, भूलने का नहीं, क्या भूलने का नहीं, ठीक है। तो ये बीआईटी और बीआईटी मेसरा में भी अंतर और बीआईटी सिंदरी में भी दोनों में अंतर बता दिए, और गड़बड़ाना नहीं है यहाँ पर, ठीक है। एक धनबाद में है, एक रांची में है। अब यहाँ पर इसके बारे में ये, ये जो पहले भी बता चुके हैं, बीआईटी मेसरा जो है ये रांची में स्थित है। बिरला कंपनी का ये समूह का प्राइवेट संस्थान है, ये बता दिए हैं, ठीक है। Birla institute of technology Ranchi 1955 में बना था, ठीक है, ये 1955 में बना है। और एक बी आई टी है, बिरसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी उन्नीस सौ उनचास में बना है, और ये कहाँ पर है? सिंदरी धनबाद में है। इसी बीआईटी का पहले नाम बिहार इंस्टीट्यूट था, बाद में बिरसा इंस्टीट्यूट कर दिया गया है, कौन? सिंदरी वाला का, ठीक है। और ये तो बिरला है, याद रखेंगे। बहुत लोग जो तीस मार खान होते हैं ना, वो रांची लगा देते हैं, बिरसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी देखते हैं, बोलते हैं तो बिरसा भगवान का संबंध राजधानी से होगा, तुरंत मार देते हैं। तो बिरला कहाँ जाएगा? बिरला उठ करके दूसरा जगह जाएगा, तो गड़बड़ा जाएगा ना। तो याद रखेंगे, बिरसा जब भी रहेगा, Birsa institute of technology Dhanbad, ठीक है। अब प्रबंधन के श्रेणी में, प्रबंध श्रेणी में देखेंगे तो प्रबंधन श्रेणी में, प्रबंध श्रेणी में अगर देखा जाए तो एक्स एल आर आई, ठीक है, एक्स एल आर आई जो है जमशेदपुर में है, मतलब पूर्वी सिंहभूम में। ये संपूर्ण देश में इसका स्थान कौन सा रहा है? तो नौवां स्थान रहा है, ठीक है, नौवां, नौवां स्थान इसका रहा है, ठीक है। तो प्रबंधन के श्रेणी में देखा, देखा जाए तो एक्स एल आर आई जो है जमशेदपुर पूरा देश में नौवां स्थान पर रहा है, ठीक है। आप लोग बताएंगे पूरा देश में प्रथम स्थान पर कौन रहा है, ये सर्च करके बताइएगा, ठीक है। एक्स एल आर आई का अगर देखेंगे तो स्थापना उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुआ था और ये सोसाइटी ऑफ जेसस के द्वारा किया गया था, ठीक है। जेसस, सोसाइटी ऑफ जेसस, ये दो तीन बार क्वेश्चन पूछा है कि किसके द्वारा इसका स्थापना किया गया है, तो ये सीधे तौर पर अगर आपसे पूछेगा तो एकदम एकदम छोड़ना नहीं है, ये एकदम याद रख, रख लेना है। Society of Jesus, society of Jesus के द्वारा इसका स्थापना हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर है कि देखा जाए तो यह भारत का, पूरा भारत का सबसे प्राचीनतम बिजनेस मैनेजमेंट स्कूल है। सबसे प्राचीनतम बिजनेस मैनेजमेंट स्कूल है कौन? तो ये एक्स एल आर आई उन्नीस सौ उनचास में बना था और पूरा देश में 2024 का जो अभी आया है रैंकिंग उसमें नौवां स्थान पर है। ये सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा और ये एकदम अभी आया है और एकदम ताज़ा रिपोर्ट है कुल मिलाकर 2024 का ये सब यहाँ पर रिपोर्ट है, एकदम बढ़िया से ध्यान में रखेंगे। ऊपर लिख दिए होंगे, कहीं लिखे नहीं है, ये लिखा हुआ तो है 2024, ठीक है, ऊपर ही लिखा हुआ है 2024।
तो ये चीज़ है। आगे देखिए, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे I I M, I I M Ranchi को पूरा देश में अगर देखा जाए तो ये मैनेजमेंट सेक्टर से ही आता है और इसका स्थान कितना है, तो मैनेजमेंट में अगर देखा जाए तो इसका कितनावां स्थान होगा, तो ये अगर देखा जाए तो सत्रहवां स्थान है और इसके पहले 2023 ईस्वी में बाईसवां स्थान था। तो 2023 ईस्वी में आई I am Ranchi का स्थान जो है वो बाईसवां था, लेकिन वर्तमान में सत्रह, सत्रहवां स्थान है, ठीक है, सत्रहवां स्थान है, ये याद रखेंगे। इसका मतलब ये भी सुधारा है, पाँच अंक की सुधार हुई है, मतलब शिक्षण संस्थानों में सुधार हो रहा है झारखंड में, ये रिपोर्ट के अनुसार यही देखने से पता चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये समझ में आ गया होगा। अब इस ये जो आई I am जो है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की स्थापना रांची में हुआ था और कब हुआ था, तो 2010 में हुआ था। बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछेगा कि Indian institute of management Ranchi की स्थापना कब हुआ था, तो ये हुआ था 2010 में हुआ था। ये सब एकदम ताज़ा ताज़ा रिपोर्ट है, ठीक है। एक ये क्वेश्चन पता नहीं कैसे लिखा गया यहाँ पर, वैसे ज़रूरत नहीं है। हजारीबाग में एक ढाका से, अ, मतलब आया है यहाँ पर गिद्ध, ठीक है, जिसमें चिप लगा हुआ है और वो ढाका का कुछ रिपोर्ट है मतलब चिप में, तो उसका अभी वो गिरा था यहाँ पे हजारीबाग क्षेत्र में, तो उसको अब उस पर जांच पड़ताल चल रहा है, तो ये यहाँ लिखा गया है, पता नहीं, ठीक है, हजारीबाग से ये एक खबर यहाँ पर छप गया है, ठीक है। अब हम न्यूज़ बोलने जैसा थोड़ी है यहाँ पर कि हम न्यूज़ बोलें, ठीक है। ऐसे बोलने में तो धड़ाधड़ बोल सकते हैं, आपको लगेगा कि आदमी तो लगता है एंकरिंग कर रहा है, लेकिन, लेकिन नहीं, यहाँ तो पढ़ाने की बात है भाई साहब। चलिए अब कुछ यहाँ पर झारखंड के प्रमुख शिक्षण संस्थान, शोध एवं अनुसंधान संस्थान देख लेते हैं, ठीक है। शिक्षण संस्थान, शोध और अनुसंधान संस्थान देख लेते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर आता है बिरसा कृषि विश्वविद्यालय, ये रांची में है। आपसे सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा स्ट्रेट फॉरवर्ड, ठीक है। बिरसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक, मतलब बिरसा कृषि विश्वविद्यालय ये रांची में है, 26 जून 1981 में बना था। 26 जून 1981 नहीं याद रहे तो 1981 में बना था, ये जरूर याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं यहाँ पे, या राज्य का प्रथम महिला, ये ये सब करंट अफेयर है। राज्य का प्रथम महिला विश्वविद्यालय जमशेदपुर, राज्य का प्रथम महिला विश्वविद्यालय जमशेदपुर, राज्य का प्रथम महिला विश्वविद्यालय जमशेदपुर, राज्य का प्रथम जनजातीय विश्वविद्यालय जिसका नाम है पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय, ये भी जमशेदपुर। पंडित रघुनाथ मुर्मू जो है संथाली भाषा की लिपि ओलचिकी का आविष्कार 1940 ईस्वी में किए थे, ठीक है। उड़ीसा के व्यक्ति हैं पंडित रघुनाथ मुर्मू, इन्हीं के नाम पर पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय जमशेदपुर में ये बनेगा, राज्य का प्रथम जनजातीय विश्वविद्यालय होगा, ठीक है।
इसी तरह से राज्य का पहला निजी विश्वविद्यालय, निजी विश्वविद्यालय जो है वो अर्का जैन विश्वविद्यालय भी जमशेदपुर में है। वैसे एक साई विश्वविद्यालय है और साई विश्वविद्यालय का सीडीपीओ वाला का सबका एग्जाम साई विश्वविद्यालय रांची में दिया था, तो ये भी निजी क्षेत्र का विश्वविद्यालय है, ठीक है। जगदीश चंद्र बसु विश्वविद्यालय गिरिडीह, जगदीश चंद्र विश्वविद्यालय खोलने का बात यहाँ पे गिरिडीह में चल रहा है, याद रखेंगे, ठीक है। ये करंट अफेयर की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पर है दुर्गा सोरेन विश्वविद्यालय, ये देवघर में है, इसको भी इंपॉर्टेंट रखिएगा दिमाग में। फिर ये इंपॉर्टेंट है राज्य का प्रथम जो संस्कृत विश्वविद्यालय, ये बनेगा देवघर में, ठीक है। पहला संस्कृत विश्वविद्यालय देवघर, और सांस्कृतिक शहर भी है देवघर, हरित केवड़ा देवघर, ठीक है, वैद्यनाथ धाम देवघर, बासुकीनाथ दुमका, बासुकीनाथ दुमका, और वैद्यनाथ जो धाम ये आपका मिलेगा देवघर, और देवघर धाम कोडरमा, ठीक है, ये याद रखना है। यहाँ पर इम्पॉर्टेंट ये सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा। अभी यहाँ पर आ, मतलब प्लास्टिक पार्क बना है, यहाँ पर देखेंगे तो फिर एम्स, पूरा झारखंड का एकमात्र एम्स यहीं पर है देवघर में। फिर एयरपोर्ट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट देवघर यहीं पर है, ठीक है। तो ये अच्छा खासा विकास हो रहा है। त्रिकुट पहाड़ी क्षेत्र में हाल फिलहाल में रॉकवे दुर्घटना यहीं हुआ था देवघर में, ये सब याद रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर है राज्य का पहला महिला इंजीनियरिंग कॉलेज रामगढ़ में बनेगा, पहला इंजीनियरिंग कॉलेज, महिला लोग केवल वहाँ इंजीनियरिंग करेगी कि किस तरह से अपना हस्बैंड का खोपड़ी खोलना है और ओकर में फिजिक्स लगा देना है, ठीक है, बाकी तो फिर केमिस्ट्री सेटे हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब वहाँ पर अपना महिला लोग पढ़ेगी और यही मतलब तैयारी करेगी। अरे पोखरी के पढ़े का जरूरत है महिला लोग का, वो सब बिना पढ़ले इतना फिजिक्स जानती है कि अपना हस्बैंड का सब केमिस्ट्री बायोग्राफी ज्योग्राफी सब बराबर कर देती है, ठीक है। और अगर ऊपर से और इंजीनियरिंग कर ली तो बिना इंजीनियर किए, बिना पढ़ले इंजीनियर को फेल कर देती है सब, सब्जी मार्केट में इसके हस्बैंड को बेच देती है सब। तो कहने का मतलब इंजीनियरिंग कर लेगी तो, तो भाई साहब क्या करेगी, तो फिर बाद की बात है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे एक है यहाँ पे रांची विश्वविद्यालय, रांची विश्वविद्यालय ये है 1960, ये बना था 1960 में। ये बना था बिहार विश्वविद्यालय जो अंबेडकर विश्वविद्यालय से कट के बना था। रांची विश्वविद्यालय से कटा था विनोबा भावे, ठीक है, विनोबा विनोबा भावे कटा था उन्नीस सौ बानवे में। इसी से नीलांबर पीताम्बर कटा, नीलांबर पीताम्बर कटा, इसी से कटा 2009 में, ठीक है। केंद्रीय एक, एक यहाँ पर कोल्हान विश्वविद्यालय जो है, कोल्हान कोल्हान जो है इसी से कटा है, ये भी 2009 में कटा है, ये याद रखेंगे। कोल्हान विश्वविद्यालय 2009, नीलांबर पीताम्बर 2009 और विनोबा भावे उन्नीस सौ बानवे, फिर विनोबा भावे से आ, मतलब कोलांचल विश्वविद्यालय विनोद बिहारी महतो कोलांचल बना 2017 में। तो ये सब याद रखिएगा इस तरह से, ठीक है। रांची विश्वविद्यालय कटा अंबेडकर विश्वविद्यालय बिहार से, ये छठी जेपीएससी में पूछा था, तो आपसे भी पूछा जा सकता है रांची वाले। देखिए ये चीज़ है ना, सब जिला का जो आप दे रहे हैं कोई भी एग्जाम, जैसे अभी जिला बाई हो रहा है ना चौकीदार का, तो कोई भी जिला का दे रहे हैं, देखना जरूरी है। आपका जिला से केवल बीस क्वेश्चन पूछेगा, पंद्रह से बीस क्वेश्चन, और उसके बाद जो है ना तीस क्वेश्चन बचा वो दूसरे दूसरे जिला से पूछेगा। और आप लोग बहुत लिखते रहते हैं ना कि हमरा गोड्डा पढ़ा दीजिए, देवघर पढ़ा दीजिए, दुमका पढ़ा दीजिए और कोई दूसरा जिला पढ़ा दीजिए। भाई साहब सब पढ़ाया हुआ है, नीचे कमेंट में खाली यही भरते हैं, सब पढ़ाया हुआ है। कमेंट बॉक्स में आप डिस्क्रिप्शन में जाके देखिए, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में वहाँ दिया हुआ है। चौबीस जिला प्ले लिस्ट में जाइएगा, चौबीस जिला चौबीस करंट अफेयर, उसमें आपको एक बार मिलेगा आपका जिला, और एक झारखंड दर्शन वो दिया गया है, उसमें चौबीस वीडियो है, उसमें भी आपका जिला मिल जाएगा, उसको निकाल कर देखिए ना, ठीक है। और आप लोग खाली कमेंट में लिखते हैं हमारा जिला पढ़ाइए, हमारा जिला पढ़ाइए, अरे भाई सब पढ़ा के रखे हैं, ठीक है, देखिएगा तो है नहीं आप लोग। चलिए आगे देखते हैं, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, लाइक जो है ज़रूर कर दीजिएगा सब लोग, क्योंकि लाइक बहुत ज़रूरी है, यही तो ऊर्जा देता है यहाँ पे। और अब जो है लगभग एक हज़ार सब्सक्राइबर मात्र बचा है दस हज़ार में, ठीक है, एक हज़ार सब्सक्राइबर मात्र बचा है हुआ है दस हज़ार में, तो थोड़ा सपोर्ट कीजिए। अगर जल्दी से ही दस हज़ार हो जाता है तो आपको सारा पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगा, ठीक है। तो एक एक आदमी अगर हमारा वीडियो दो हज़ार ज़रूर देखता है, अगर एक एक आदमी को भी शेयर कर देगा ना, या एक एक एजुकेशन ग्रुप में भी शेयर कर देगा ना, तो मेरा जो है ये एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरा हो जाएगा। और ये दस हज़ार का टारगेट कंप्लीट होने के बाद हम आपको जितना प्रॉमिस किए हैं झारखंड जीएस का, झारखंड करंट अफेयर का, सब टेलीग्राम में दे देंगे, ठीक है। टेलीग्राम के नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहीं सब कुछ देंगे। टेलीग्राम लिंक पर अभी भी बहुत कुछ देते रहते हैं, रोज़ एक दो को पीडीएफ दे ही देते हैं, तो जो है पीडीएफ मांगते हैं टेलीग्राम से, वहाँ से ले लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय 2017 में बना था, याद रखेंगे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो विश्वविद्यालय पहले ये मतलब महाविद्यालय था, मतलब कॉलेज था, 1926 में बना था रांची कॉलेज। कौन सा? तो याद रखेंगे रांची कॉलेज, ठीक है, रांची कॉलेज। अब रांची कॉलेज जो है ये बना था, तो रांची कॉलेज बना था ये उन्नीस सौ कब बना था? तो 1926 में बना था, लेकिन 2017 में श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय बन गया है। इनको पद्मश्री भी मिला है श्यामा प्रसाद मुखर्जी को, तो याद रखना है। विनोबा भावे विश्वविद्यालय ये उन्नीस सौ बानवे में बना है, 17 सितंबर, ये याद रखिएगा, कहीं कहीं 12 सितंबर मिलता है, लेकिन 17 सितंबर उन्नीस सौ बानवे में ये बना है। और इससे फिर 2017 में नीला मतलब ये कोलांचल विश्वविद्यालय, विनोद बिहारी महतो कोलांचल विश्वविद्यालय बना है। कौन वाला? तो ये बना है देवघर, देवघर नहीं मतलब धनबाद का, ठीक है, धनबाद में बना है, याद रखेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट है सिंधु कानू मुर्मू विश्वविद्यालय, ये कहाँ पर है? दुमका में है, ठीक है, दुमका में। ये भागलपुर, जो भागलपुर है अभी बिहार में हो गया, ठीक है, भागलपुर, तो भागलपुर विश्वविद्यालय उन्नीस सौ इक्यानवे में बना था, तिलका मांझी विश्वविद्यालय इसको कहते हैं, भागलपुर विश्वविद्यालय को, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में बना था। इसी से कट करके उन्नीस सौ बानवे में ये बना मतलब सिंधु कानू मुर्मू विश्वविद्यालय दुमका बना है 10 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को, तो ये याद रखेंगे, सीधे तौर पर यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर उसके बाद नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय मेदिनीनगर, और ये जो है सत्रह जनवरी उन्नीस सौ, सत्रह जनवरी दो हज़ार नौ को बना है और रांची विश्वविद्यालय से कट के बना है, ऊपर भी समझाए हैं, ठीक है। इसके बाद है यहाँ पे झारखंड तकनीकी विश्वविद्यालय, झारखंड तकनीकी विश्वविद्यालय 2011, झारखंड तकनीकी विश्वविद्यालय 2011, झारखंड तकनीकी विश्वविद्यालय 2011, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पे झारखंड रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय रांची 2016, झारखंड रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय रांची 2016, ठीक है, याद रखना है। विनोद बिहारी महतो कोलांचल विश्वविद्यालय ये धनबाद, ठीक है, ये कब बनना है? 13 नवंबर 2017 को, 13 नवंबर 2017 को, यही नहीं लिख सकता था, 2017 नीचे चला गया, ठीक है, तो याद रखेंगे विनोद बिहारी महतो कोलांचल विश्वविद्यालय धनबाद, ये विनोबा भावे से कट के बना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आगे देखते हैं Indian school of mines Dhanbad, Indian school of mines ये 1926 में बना है, ये 2016 ईस्वी में आईआईटी का दर्जा इसको मिल गया, ठीक है, धनबाद आईआईटी, ठीक है, इसको मिला है, जो अभी बहुत अच्छा पंद्रहवां रैंक पर है, और इसके पहले इसका रैंक जो है थोड़ा पीछे था, लेकिन अभी सुधार किया है, ठीक है, पहले सत्रह था अब पंद्रह कर दिया है, तो ये याद रखेंगे। ये शान बोला जाता है झारखंड को, तो ये शान कौन कौन है देख लीजिए, Indian school of mines Dhanbad 1926, Netarhat विद्यालय लातेहार उन्नीस सौ चौवन, ठीक है, उन्नीस सौ चौवन नेपेयर बनाया था। सैनिक स्कूल तिलैया ये कोडरमा में है, ये मतलब उन्नीस सौ तिरपन में बना था, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन नहीं उन्नीस सौ तिरसठ, ठीक है, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ तिरसठ में ही बना था। इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय ये जो है उन्नीस सौ चौरासी में बना था, हजारीबाग में है, झील के पास। तो ये चार संस्थान जो बताए ना वो टॉप संस्थान है, कोई भी एग्जाम दीजिएगा तो पक्का पूछता है। इंडियन स्कूल ऑफ माइंस छब्बीस, उन्नीस सौ छब्बीस, नेतरहाट विद्यालय उन्नीस सौ चौवन, सैनिक स्कूल उन्नीस सौ तिरसठ और बालिका इंदिरा गांधी कब बना था तो ये उन्नीस सौ चौरासी। ये टॉप संस्थान है, झारखंड का आन बान शान इसको बोलते हैं। ये जो संस्थान है इसको झारखंड का आन बान शान बोलते हैं, ठीक है, तो याद रखना है यहाँ पे। इसके बाद इम्पॉर्टेंट है यहाँ पे कि भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान रांची, भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान रांची उन्नीस, ये दो हज़ार सोलह, ठीक है। इसके बाद है अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान देवघर, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान देवघर दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में बना है, तो ये भी याद रखेंगे। फिर एक आप लोग पढ़े होंगे हिंदी विद्यापीठ, ये देवघर में था, उन्नीस सौ उनतीस में ये बना था, लेकिन क्या हुआ कि दो हज़ार पंद्रह में इसको सरकार ने मान्यता खत्म कर दिया, लेकिन फिर चर्चे में आ गया है, मतलब ऐसा बोला जा रहा है कि फिर से इसको मान्यता देके चला, चालू किया जाएगा, ठीक है, तो याद रखेंगे यहाँ पे। इसके बाद है आपका यहाँ रांची जनजातीय संग्रहालय, ये मोराबादी में है रांची में, तो याद रखेंगे उन्नीस सौ बहत्तर में बना है। कभी-कभी आपको रांची संग्रहालय लिखा, लिखा हुआ मिलेगा उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है, रांची संग्रहालय का स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था और ये जनजातीय संग्रहालय है जो मोराबादी रांची में उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था, तो याद रखेंगे। सांस्कृतिक संग्रहालय और आर्ट गैलरी ये उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में बना था हजारीबाग। सांस्कृतिक संग्रहालय एवं आर्ट गैलरी ये कहाँ है, तो हजारीबाग में ये बना था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं पुलिस प्रशिक्षण केंद्र, ये क्यों लिए हैं, क्योंकि पुलिस प्रशिक्षण केंद्र जो है वो चर्चे में है। वो ये इसका स्थापना तो पीटीसी की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बारह ईस्वी में, लेकिन अभी जो है ना ये पदमा चला गया है। पहले ये हजारीबाग सेंट्रल जोन में था, लेकिन कहने का मतलब कि देखिएगा अब यहाँ पर फायरिंग थोड़ी सिखा सकता है, जैसे पुलिस प्रशिक्षण केंद्र है फायरिंग सीखेगा तो यहाँ वाला पीटीसी चौक में देखेंगे तो चारों तरफ रोड है, बीचवा में तनी सुन जगह है, और उतना जगह में पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है, पता चलेगा एने मारा गोली उन्हें होली क्रॉस में घुस गया, वहाँ स्कूल है एक, ठीक है। और अगर इधर से चलाया तो इधर इधर जेवियर कॉलेज वहाँ जेवियर स्कूलवा में घुस गया, ठीक है, मतलब गोली पता चलेगा कि कहीं मार रहा था कहीं लग गया। तो इस तरह से जगह थोड़ा ज़्यादा चाहिए होता है, तो इसके लिए इसको उठा करके पदमा ले गया, जो पदमा ब्रह्मदेव नारायण सिंह बनाए थे पदमा किला को, तो वहीं ले गया ले जाया गया है पुलिस प्रशिक्षण केंद्र को, ठीक है। इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बारह ईस्वी में हजारीबाग में, ठीक है। और एक और है उन्नीस सौ छियासठ में, देखिए ये हजारीबाग में मतलब सीमा सुरक्षा बल जो बीएसएफ का प्रशिक्षण केंद्र है वो हजारीबाग में मेरू वाला क्षेत्र में, ठीक है, उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में ये बना था। श्री कृष्ण लोक प्रशासन प्रशिक्षण संस्थान उन्नीस सौ बावन में है, उन्नीस सौ बावन में ये बना था। ये कहाँ है? रांची में है। आप अगर बीडीओ बनेंगे, ठीक है, आप यहाँ के प्रशासनिक अधिकारी बनेंगे, ठीक है, जेपीएससी से सेलेक्ट होके जाएंगे, तो यही स्काइपा यहीं पर ट्रेनिंग होगा आपका, और उसके बाद आप विभिन्न विभिन्न जिला और प्रखंड में भेजे जाएंगे, ठीक है। तो श्री कृष्ण लोक प्रशासन प्रशिक्षण संस्थान उन्नीस सौ बावन में बना था। ये श्री कृष्ण कौन थे? तो हजारीबाग के क्षेत्र के व्यक्ति थे, जो अगर देखा जाए तो मतलब यहाँ पर जो झारखंड के क्षेत्र से दूसरे बिहार के मुख्यमंत्री ये बने थे, याद रखेंगे। और इनका जो है बहुत अच्छा संबंध हजारीबाग के नमक सत्याग्रह से रहा था, जो खजांची तालाब में नमक कानून को भंग करके और ये आगे बढ़े थे, मतलब एक स्वतंत्रता सेनानी में इनका नाम आता है। हालांकि एक वीमेंस कॉलेज का नाम हजारीबाग में इनके नाम पर रखा गया है, ठीक है। इसके बाद अगर देखेंगे केबी वीमेंस कॉलेज उसका नाम है। तकनीकी प्रशिक्षण केंद्र, तकनीकी प्रशिक्षण केंद्र उन्नीस सौ तिरसठ, तकनीकी तिरसठ, ठीक है, तकनीकी तिरसठ, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे। सीमा सुरक्षा बल वाला हो ही गया मेरू उन्नीस सौ छियासठ। फिर उसके बाद यहाँ पर है झारखंड न्यायिक अकादमी रांची, झारखंड न्यायिक अकादमी रांची, ये बना था कब? तो दो हज़ार दो, दो हज़ार दो में, ठीक है। फिर छऊ नृत्य केंद्र सरायकेला उन्नीस सौ साठ, छऊ नृत्य केंद्र सरायकेला उन्नीस सौ साठ, ठीक है। उसके बाद आगे है झारखंड नृत्य कला मंदिर रांची, ये उन्नीस सौ सत्तर, झारखंड नृत्य कला मंदिर उन्नीस सौ सत्तर, ठीक है। कुष्ठ रोग अनुसंधान केंद्र रांची, कुष्ठ रोग अनुसंधान केंद्र रांची, कुष्ठ रोग अनुसंधान केंद्र रांची, कहीं कहीं मिलता है ये उन्नीस सौ, मतलब पचपन छप्पन में ये बना था, इसको देख लीजिएगा एक बार। कुष्ठ रोग अनुसंधान केंद्र कहीं कहीं छप्पन लिखता है, पचपन लिखता है, इसलिए हम डेटवा नहीं लिखे, ठीक है। इसके बाद लाह अनुसंधान केंद्र ये उन्नीस सौ पच्चीस, कहीं आपको उन्नीस सौ चौबीस भी मिलेगा, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में नहीं तो करने लगते हैं, झारखंड का किताब में कुछ भी चीज़ मिल सकता है, ठीक है। हो सकता है आपका जन्मदिन मिल जाए कि लाह अनुसंधान केंद्र बना था आपका जन्मदिन में, ठीक है, कोनो चीज़ भी लिख देता है ये सब। आगे देखते हैं यहाँ पर इम्पॉर्टेंट रहेगा जनजातीय शोध अनुसंधान केंद्र, जनजातीय शोध अनुसंधान केंद्र रांची में है उन्नीस सौ तिरपन, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन।
फिर मृदा शोध जो संस्थान है, प्रशिक्षण संस्थान, ये हजारीबाग में है। और एक है चावल शोध संस्थान, 1981 आपको लिखा हुआ मिलेगा, ये बना था चावल शोध संस्थान, ये हजारीबाग में है, ठीक है। राज्य का भूवैज्ञानिक प्रयोगशाला, भूवैज्ञानिक प्रयोगशाला ये हजारीबाग में है। राज्य का भूवैज्ञानिक प्रयोगशाला हजारीबाग में है। इसके बाद है महिला जल छाजन प्रशिक्षण संस्थान हजारीबाग में है, ठीक है। महिला जल छाजन प्रशिक्षण संस्थान हजारीबाग में है, ठीक है। फिर उसके बाद मुर्गी पालन शोध एवं विकास संस्थान गिरिडीह, मुर्गी पालन शोध एवं विकास संस्थान गिरिडीह, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं राष्ट्रीय तिलहन शोध संस्थान, शोध विकास संस्थान मेदिनीनगर। तिलहन जो है, दलहन, ये सब सब कहाँ होता है ज़्यादा? मेदिनीनगर पलामू में। मेदिनीनगर को बिजराबाग, लेस्लीगंज, ठीक है, मतलब डाल्टनगंज, इसी को बोलते हैं। राष्ट्रीय तिलहन शोध एवं विकास संस्थान कहाँ है? मेदिना, मेदिनीनगर, ठीक है, पलामू क्षेत्र पड़ता है ये, याद रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट है ये कौन सा, तो केंद्रीय खनन और यहाँ पर देखेंगे ईंधन अनुसंधान केंद्र, ये धनबाद है। देखिए खनन अन-, केंद्रीय खनन अनुसंधान केंद्र अलग है और केंद्रीय ईंधन अनुसंधान केंद्र अलग है। ईंधन अनुसंधान केंद्र का स्थापना जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ आज़ादी के साथ, और जब ईंधन खत्म हो गया तो खनन चालू किया, तो केंद्रीय खनन अनुसंधान केंद्र जो है 1948 में बना है। और ये दोनों का दोनों कहाँ पर है, तो धनबाद के क्षेत्र में है। तो इस तरह से, और एक संत कोलंबस कॉलेज छोड़ दिए। संत कोलंबस कॉलेज की स्थापना कब हुआ था, तो 1899 ईस्वी में संत कोलंबस कॉलेज का स्थापना हुआ था। इसी समय रांची जो है जिला बना था। और यहाँ पर देखा जाए तो मतलब डिग्री का पढ़ाई जो है वो कब से चालू हुआ था, तो 1905 से डिग्री का चालू हुआ था पढ़ाई कल, संत कोलंबस में। और 1925 ईस्वी में महात्मा गांधी इस क्षेत्र मतलब महाविद्यालय में आए थे, ठीक है। तो इस तरह से आप संत कोलंबस को भी देख लीजिए यहाँ पर। और ये पूरा जो बताएं कैसा लगा फीडबैक थोड़ा दीजिएगा। आप लोग लाइक करते हैं तो बड़ी खुशी अंदर से मिलता है, और सब्सक्राइब करते हैं तो उससे ज़्यादा खुशी मिलता है। तो वो जो सब्सक्राइब वाला बटन ज़रूर दबा दीजिएगा और 10,000 सब्सक्राइबर पूरा करने में हमारे हेल्प कीजिए। इसके तहत जो है ना आप लोग को बहुत बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। बहुत सारा प्लान आप लोग को हम बेनिफिट वाला देंगे, तो थोड़ा सा पहुंचाइए तो पहले, ठीक है। और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। एक व्यक्ति एक अगर एजुकेशन ग्रुप में शेयर कर देता है ना, तो इस तरह से अगर 400-500 लोग कर देते हैं शेयर, क्योंकि 2000 लोग देखता है वीडियो, तो 400-500 अगर कर देते हैं तो ये सब्सक्राइबर 1000 पूरा होने में देर नहीं लगेगा, मात्र 1000 लोग घट रहा है, ठीक है, 1000-1200 ऐसे घट रहा है। तो थोड़ा साथ दीजिए, ठीक है। चलिए मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।